नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
खापरखेड़ा औष्णिक विद्युत केंद्र की राख नांदगांव व वारेगांव तालाब में डाले जाने के कारण जनजीवन पर उसका विपरीत परिणाम हो रहा है। इस कारण इन दोनों तालाबों में राख डालना स्थायी रूप से बंद किया जाएगा। ये आश्वासन पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे ने नांदगांव के ग्रामीणों के साथ की गई चर्चा के दौरान दिया है। इस अवसर पर सांसद कृपाल तुमाने, विधायक दुष्यंत चतुर्वेदी, आशीष जायसवाल, जिलाधिकारी आर विमला, महाजेनको के संचालक चंद्रकांत थोटवे, कार्यकारी संचालक Prakash Khandare, S M Marutkar, N S Wagh, Maharashtra प्रदूषण नियंत्रण मंडल के संचालक वी एम मोरघरे, प्रादेशिक अधिकारी अशोक करे, खापरखेड़ा औष्णिक विद्युत केंद्र के मुख्य अभियंता राजू घुगे उपस्थित थे। आदित्य ठाकरे ने कहा कि नांदगांव तालाब में राख डाले जाने के कारण जल व वायु प्रदूषण होने की शिकायतें ग्रामीणों द्वारा प्राप्त होने के बाद कुछ दिनों पूर्व उनकी समीक्षा की गई। इसमें राख के कारण प्रदूषण होने की बात सामने आई है। थाना कन्हान में पदस्थ सिपाही विशाल शंभरकर अपने स्टाफ के साथ पेट्रोलिंग कर रहे थे। उसी दौरान जेएन हॉस्पिटल के पास उन्हें गुप्त सूत्रों से जानकारी मिली कि मौजा खदान छह में रहने वाले बल्लन शामराव गोस्वामी अपने पास कट्टा रखे हुए हैं। जानकारी मिलते ही पुलिस दल ने तेरह फरवरी को इंडियन बैंक के पास खदान क्रमांक छह में उसके निवास पर जाकर जांच की। इस दौरान आरोपी बल्लन शामराव गोस्वामी उम्र इकतीस, इंदिरा कॉलोनी खदान छह के निवासी की तलाशी लेने पर उसके जींस पैंट से एक देसी कट्टा मिला, जिसकी कीमत सत्रह हजार रुपये बताई गई है। इस कट्टे के संबंध में कोई भी लाइसेंस या दस्तावेज आरोपी पेश नहीं कर सका है। इस मामले में सिपाही विशाल शंभरकर थाना कन्हान की रिपोर्ट पर आरोपी के खिलाफ भारतीय हथियार कानून की धारा तीन और पच्चीस के तहत मामला दर्ज कर उसे गिरफ्तार किया गया है। ये कार्रवाई nagpur ग्रामीण पुलिस अधीक्षक विजय कुमार मगर, अपर पुलिस अधीक्षक राहुल माकणीकर, पुलिस अधीक्षक मुख्तार बागवान, कामठी विभाग के मार्गदर्शन में वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक विलास काले व अन्य पुलिसकर्मियों ने की है। जिले में पिछले कई हफ्तों के बाद किसी भी मरीज की मौत कोरोना से नहीं हुई है। पिछले चौबीस घंटों में चार हजार तीन सौ बहत्तर लोगों की जांच की गई, जिसमें एक सौ तिरासी नए केस सामने आए हैं। नए मामलों में शहर के नब्बे, ग्रामीण इलाकों के बहत्तर और जिले के बाहर के इक्कीस मरीज शामिल हैं। जिले में पिछले चौबीस घंटों में दो हजार चार सौ नौ मरीजों को डिस्चार्ज किया गया है। जिले का रिकवरी रेट बढ़कर सत्तानवे दशमलव उनसठ फीसदी पर आ गया है। जिले में जिन सैंपलों की जांच की गई है उनमें शहर के तीन हजार आठ सौ इकहत्तर और ग्रामीण के पाँच सौ एक सैंपल थे। अब तक पाँच लाख छिहत्तर हजार एक सौ इक्यानवे पॉजिटिव सामने आ चुके हैं। इसमें महानगर के तीन लाख अठानवे हजार सात सौ सतानवे, ग्रामीण इलाकों के एक लाख सड़सठ हजार पाँच सौ तिरसठ और जिले के बाहर के नौ हजार आठ सौ इकतीस मरीज हैं। जिले में मृतकों की संख्या दस हजार तीन सौ चौबीस है, जिनमें एक हजार छह सौ छियासठ मौतें जिले से बाहर की है। छह हजार बत्तीस मौतें महानगर में दर्ज की गई है, जबकि ग्रामीणों में दो हजार छह सौ छब्बीस मौतें हुई है।
दो दिवसीय vidarbha दौरे के दौरान nagpur पहुँचे युवा सेना प्रमुख व पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे से केमिट के प्रतिनिधिमंडल ने राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर दीपेन अग्रवाल के नेतृत्व में तथा सांसद कृपाल तुमाने के साथ भेंट की। इस दौरान पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत, विधायक आशीष जायसवाल तथा विधान परिषद सदस्य दुष्यंत चतुर्वेदी प्रमुखता से उपस्थित थे। अग्रवाल ने ज्ञापन सौंपते हुए मनपा द्वारा किराए में की गई बेतहाशा वृद्धि तथा उनके द्वारा की जा रही कठोर कार्रवाई, मूल्यांकन की आड़ में राज्य भर में स्थानीय निकाय कर विभाग द्वारा उत्पीड़न व ऑफलाइन मोड में कोचिंग कक्षाओं को फिर से शुरू करने आदि मुद्दों पर प्रकाश डाला। डॉक्टर अग्रवाल ने आदित्य ठाकरे को निवेदन किया है कि वे इस विषय में हस्तक्षेप कर संबंधित अधिसूचना 13 सितंबर 2019 को निलंबित करने का अनुरोध किया। साथ ही उन्होंने आदित्य ठाकरे को कुछ सुझाव देते हुए उन पर अमल करने का निवेदन किया ताकि व्यापारियों को राहत मिल सके। अब तक दो लेन पर पूरी क्षमता से शुरू हुई nagpur मेट्रो छात्रों के बीच भी काफी लोकप्रिय हो रही है। हिंगना रोड पर स्कूल कॉलेजों के छात्रों द्वारा केवल मेट्रो का चयन करने के साथ ही वर्धा रोड पर मेट्रो कॉरिडोर के आसपास के स्कूलों और कॉलेजों के छात्रों का मेट्रो से सफर की ओर रुझान भी दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इस सिलसिले में सोमवार को शासकीय इंजीनियरिंग कॉलेज में छात्रों को मेट्रो और फीडर सेवाओं सहित अन्य सुविधाओं के बारे में विस्तृत जानकारी देने के लिए मेट्रो संवाद का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न इंजीनियरिंग संकाय के लगभग 1200 छात्रों ने ऑनलाइन सत्र में भाग लिया, जिसमें कुछ ऐसे छात्र भी शामिल थे जो अपने घर से ऑनलाइन रहकर संवाद में सहभागी हुए। छात्रों को महामेट्रो के nagpur स्थित कार्यालय के विभिन्न विभागों के अधिकारियों ने संबोधित किया। अधिकारियों ने सेशन खत्म होने से पहले छात्रों के सभी सवालों के जवाब दिए और उनकी शंकाओं का समाधान भी किया। भारतीय चार्टर्ड अकाउंटेंट संस्था की पश्चिमी भारत क्षेत्रीय परिषद की nagpur शाखा को आईसीएआई की डब्ल्यूआईआरसी की 36 शाखाओं में से पश्चिमी क्षेत्र की सर्वश्रेष्ठ शाखा के रूप में सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार मुंबई आईसीएआई भवन, बीकेसी ऑडिटोरियम, मुंबई यहाँ अध्यक्ष आईसीएआई सीए निहार जम्बूसरिया द्वारा वितरित किया गया। ये शानदार समारोह सीए मनीष गाड़िया, अध्यक्ष डब्ल्यूआईआरसी सीए द्रेशी देसाई, उपाध्यक्ष डब्ल्यूआईआरसी सीए अर्पित काबरा, सचिव डब्ल्यूआईआरसी सीए जयेश काला, कोषाध्यक्ष डब्ल्यूआईआरसी और सीए यशवंत कसार, विकासाध्यक्ष डब्ल्यूआईआरसी की उपस्थिति में आयोजित किया गया था। पूरे पश्चिमी क्षेत्र से बड़ी संख्या में चार्टर्ड अकाउंटेंट ने इसमें भाग लिया। विकासा nagpur को क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ छात्र संघ के रूप में भी चुना गया था। nagpur शाखा को वर्ष 2021-22 के लिए दोनों पुरस्कार मिले हैं। वर्ष 2021-22 के दौरान सीए साकेत बागड़िया की गतिशील अध्यक्षता में शाखा ने लगभग चार सौ पचासी कार्यक्रमों का सफलतापूर्वक आयोजन किया। शाखा ने विभिन्न संगोष्ठियों का आयोजन भी किया है।
पवनपुत्र सोसाइटी हनुमान मंदिर जीर्णोद्धार का भूमि पूजन पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा के हाथों उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, नगर सेविका सुषमा चौधरी, भाजपा नेता दौलत कुंगवानी व प्रभाग के संयोजक जीतू ठाकुर की प्रमुख उपस्थिति में हुआ। सर्वप्रथम हनुमान की मूर्ति पर माल्यार्पण कर आरती की गई। उसके पश्चात पंडित दीनदयाल उपाध्याय व भारत माता की प्रतिमा का पूजन भी किया गया। इस कार्यक्रम में वार्ड अध्यक्ष कुशाल डोईफोड़े, सुनीता महल्ले, लीना सोमकुवर, खेमराज दमाहे, आकाश जटाले, शंभू महल्ले, दीपाली बुटे, विनोद जायसवाल, कालीचरण ठाकुर, अमिताभ मेश्राम, पंडित, बूथ अध्यक्ष सुजीत चौरसिया, संतोष बडेल, स्वच्छ भारत अभियान महामंत्री मंडल, सौरभ पाराशर महामंत्री युवा मोर्चा उत्तर nagpur, कृष्णा गोपाल पांडे, वेद प्रकाश पाठक, शाभरगड़े, प्रशांत लोखंडे, गोपाल लाड़े, मेश्राम, गणेश यादव, नंदकिशोर रायपुर, राजेश गायकवाड़, दीपक वानखेड़े, सुधाकर पोटफोड़े, सुभाष कुलमेथे, कुल्हाने काकाजी, नम्मू चौहान, रिजवान खान, मोहित सवई, नितिन गायधने, अल्पेश भूतांगे, राजू हिंगणकर आदि उपस्थित थे। नगर के सुप्रसिद्ध साहित्यकार कवि संतोष बादल की दो कृतियों व्यंग निबंध अत्र कुशलम तथास्तु और कविता संग्रह दर्द भरा प्यासा बादल का विमोचन vidarbha हिंदी साहित्य सम्मेलन के उत्कर्ष सभागृह में डीम्ड यूनिवर्सिटी कराड़ के कुलपति डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा की अध्यक्षता व nagpur के पुलिस उपायुक्त गजानन राजमाने के मुख्य आतिथ्य में हुआ। सुप्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर सागर खादीवाला तथा nagpur विश्वविद्यालय के विभागाध्यक्ष डॉक्टर मनोज पांडे की विशेष उपस्थिति रही। कार्यक्रम का संचालन maharashtra राज्य हिंदी अकादमी के सदस्य अविनाश बागड़े ने किया। वहीं आभार प्रदर्शन सुप्रसिद्ध व्यंग्य कवि अनिल मालोकर ने माना। दीप प्रज्वलन और मां सरस्वती के चित्र को माल्यार्पण के साथ प्रारंभ हुए इस कार्यक्रम में राजेश शुक्ला, शीतला प्रसाद त्रिपाठी, आशुतोष पांडे, वर्षा पांडे, स्नेहा पांडे ने शॉल, श्रीफल व तुलसी का पौधा देकर अतिथियों का स्वागत सत्कार किया। इस अवसर पर डॉक्टर मनोज पांडे ने दोनों पुस्तकों का समीक्षात्मक विश्लेषण करते हुए बादल की कलम को कलम न होने देने की अपील करते हुए समाज से जोड़ने वाले सृजन के प्रति अपने मनोगत प्रकट किए। नफरत की आंधी को प्यार में बदलने के लिए टीम कैट nagpur ने वैलेंटाइन डे के अंतर्गत प्यार का संदेश देते हुए मेरा प्यार मेरी भारत माता के अनुरूप भारत माता को लाल फूल समर्पित करके प्यार का संदेश दिया। टीम कैट nagpur पिछले अनेक वर्षों से इसी प्रकार वैलेंटाइन डे मनाता आ रहा है। इस अवसर पर राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया ने कहा कि युवाओं को कुछ करने से रोकने के बजाय उन्हें सही दिशा बताना जरूरी है। प्यार का इजहार करना कोई गुनाह नहीं है, मगर इसमें अभद्रता का गलत इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। हर किसी का प्यार किसी न किसी के प्रति होता ही है। हम पर्यावरण के तरफ अपना प्यार बताते हुए पशु, पक्षी, पेड़, नदी को लाल फूल देकर प्यार का इजहार कर सकते हैं। उसी प्रकार हमारी दुकान, हमारा व्यापार, हमारे ग्राहक, इन सब के प्रति भी अपना प्यार का इजहार कर सकते हैं। उसी प्रकार अपने माता-पिता, बंधु के प्रति हम अपने प्यार का इजहार भी कर सकते हैं।
nagpur महानगर पालिका के पांच वर्षीय आम चुनाव के लिए वार्ड संरचना का मसौदा एक फरवरी को घोषित किया गया था। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी की अपील के बाद nagpur महानगर पालिका चुनाव के लिए घोषित वार्ड गठन को लेकर सोमवार तक कुल 117 आपत्तियां व सुझाव प्राप्त हुए। अंतिम दिन सोमवार को 44 सुझाव व आपत्तियां प्राप्त हुई, जबकि पूर्व में प्राप्त 73 अधिसूचनाएं प्राप्त हुई थी। वार्ड संरचना की घोषणा के बाद 1 से 14 फरवरी के बीच मनपा आयुक्त ने नगर निर्वाचन कार्यालय, सिविल लाइंस या अंचल कार्यालय में आपत्ति व सुझाव देने की अपील की थी। प्राप्त आपत्तियों एवं सुझावों पर सुनवाई हेतु संबंधित नागरिकों को सूचित किया जाएगा। nagpur महानगर पालिका चुनाव के लिए कुल 156 सदस्यों के 52 वार्डों के नक्शों का मसौदा घोषित किया गया है। सभी 52 घोषित वार्डों में हर एक में 3 सदस्य हैं।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।